स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। ITI employability skills first year CBT examination questions की सीरीज में आज हम लोग करेंगे क्लास 16 एंड क्लास 16 में आपका जो मॉड्यूल है ये फाइनेंशियल एंड लीगल लिटरेसी जो है ये यहाँ पे आपका आज कंप्लीट हो जाएगा। तो ये कंप्लीट जो क्वेश्चन हैं आपके NIMI नई क्वेश्चन बैंक से लिए गए हैं, जो कि 22 जून 2023 को डीजीटी की तरफ से जारी की गई थी आप सभी के लिए 2022-23 एग्जामिनेशन के लिए। तो यहाँ पे फाइनेंशियल एंड लीगल लिटरेसी आज जब कंप्लीट हो जाएगा, इसके बाद आपके सिर्फ चार मॉड्यूल बचेंगे, जो कि आपका एग्जामिनेशन स्टार्ट है मंडे से, उसके पहले पहले हम कंप्लीट कर देंगे। सैटरडे शाम तक कोशिश ये होगी हमारी कि आपके कंप्लीट जो और बाकी क्वेश्चंस हैं ये आप तक हम पहुंचा सकें। तो चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा एंड साथ में प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और इसके पहले के पार्ट्स आपने क्लासेस नहीं देखी हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप जाके उन्हें एक बार ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। साथ में और ट्रेड के और सब्जेक्ट्स की भी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी, उसकी भी आप पढ़ाई आसानी से कर सकते हैं। क्वेश्चंस यहाँ पे हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको मिलेंगे, जिससे आपको समझने में भी आसानी हो। लास्ट में एक बोनस क्वेश्चन होता है, आप सभी को पता है हमारे वीडियोज़ में, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना होता है, तो ज़रूर कीजिएगा। स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है 26 नंबर यहाँ पे, regular payment made by the employer to the employee is. यहाँ कह रहा है कोई एम्प्लॉयर हो, नियोक्ता हो, जहाँ पे काम करते हैं लोग, ठीक है, द्वारा जो कर्मचारी को किया जाने वाला एक नियमित भुगतान होता है वो क्या होता है। तो आप अगर कहीं काम करते हैं तो जो आपका एम्प्लॉयर होता है, जो आपकी कंपनी होती है, एस्टेब्लिशमेंट होता है, वो आपको हर मंथ क्या पे करता है, सैलरी पे करता है। तो देखिए यहाँ पे सैलरी कहाँ, अप्रेजल, ये तो आपको साल के एक साल में एक बार मिलता है, मूल्यांकन हो कि आपका कैसा आपका परफॉर्मेंस रहा। डेप्ट या लोन, ये सब आपको बैंक देता है। यहाँ पे राइट आंसर क्या है, सैलरी, यानी आपको मंथ में नियमित जो भुगतान होता है वो किसका होता है, सैलरी का, यानी आपके वेतन का। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे, deduction should be paid from the, यहाँ कह रहा है कटौती का भुगतान किससे किया जाना चाहिए। देखिए जब भी आप कहीं सैलरीड होते हैं, ठीक है, जब आप एक सैलरीड पर्सन होते हैं तो आपकी जो सैलरी आती मंथ में उसमें कई सारे डिडक्शन होते हैं, ठीक है। उस डिडक्शन में आपका, ठीक है, कई चीज़ होती है। पहले तो आप सैलरी समझें, सैलरी जो आपकी होती है उसमें एक होता है आपका बेसिक पे, ठीक है, एक होता है आपका ग्रेड पे जो एक्चुअल कंपनी रूल के हिसाब से, ठीक है, प्लस आपके कुछ होते हैं इसमें अलाउंसेस, ठीक, उसमें हाउस रेंट अलाउंस भी हो सकता है, कन्वेंस अलाउंस भी हो सकता है आने जाने का, ठीक है। इसके अलावा कंपनी क्या करती है, सैलरी जो आपको मिलती है उसे बोलते हैं ग्रॉस सैलरी, जो आपकी कुल सैलरी बनती है मंथली उसे बोलते हैं ग्रॉस सैलरी। फिर इस ग्रॉस सैलरी में से क्या होता है, आपकी कुछ चीज़ें कट होती हैं, जैसे मान लीजिए कैंटीन फैसिलिटी, उसको कट किया जाएगा, ठीक है, आपका कुछ पीपीएफ या ईएसआई कट रहा है तो उसका कुछ परसेंट कट किया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें जो कट की जाती हैं उसके बाद जो आपकी सैलरी बचती है उसको बोलते हैं नेट सैलरी, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर आपका क्या हो गया, ग्रॉस सैलरी जो है उसी में से चीज़ें कट की जाती हैं एंड फाइनल में आपको नेट सैलरी मिलती है। कई बार आप कंपनी ज्वाइन करते होंगे, पता लगा आपको बोला गया कि आपकी सैलरी जो है उन्नीस हज़ार रुपये है, ठीक है, बट इसमें से सब कुछ कट पिट के आपको हो सकता है सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये मिले। इस तरह का कई बार आपने देखा होगा, ठीक, या अभी आगे वाले आने वाले टाइम में आप लोग जब जॉब वगैरह के लिए जाएंगे तब इन चीज़ों को और समझेंगे आप।
अगला क्वेश्चन है, the government collects space from the citizen. सरकार नागरिकों से क्या वसूल करती? लोन, टैक्स, डिडक्शंस या कन्वेयंस। ध्यान दीजिए, लोन कौन वसूल करता है? अगर आप लोन लेंगे तो बैंक आपसे लोन वसूलेगी, सरकार आपसे टैक्स लेती है, ठीक है। क्या लेती है? सरकार नागरिकों से टैक्स कलेक्ट करती है, टैक्स वसूलती है। वो सर्विस टैक्स भी हो सकता है, वो गुड्स टैक्स भी हो सकता है, ठीक है। इनकम टैक्स के रूप में आप इनकम टैक्स पे कर सकते हैं, सैलरीड हैं तो आप कोई सामान परचेज करते हैं वहाँ पे भी आपको टैक्स देना होता है। जीएसटी के बारे में आपने सुना ही होगा। नेक्स्ट है question, Kartik has joined a new company, his salary is 3 lakh per year, this is his space salary. Kartik ने एक नई कंपनी ज्वाइन किया, उनकी सैलरी 3 लाख प्रति वर्ष है, या उसका क्या है? तो ये जो 3 लाख सैलरी होती है ना, इसको जनरली क्या बोला जाता है आजकल, एक नया टर्म आया ना, सीटीसी, कॉस्ट टू कंपनी बोलते हैं। तो ये जो 3 लाख सैलरी होती है ना, इसी को एक्चुअल में ग्रॉस इनकम बोलते हैं। इसमें से बहुत सारी चीज़ें कटती हैं, तो जो पैकेज होता है ना, पैकेज एक्चुअल में जो होता है वो दिखता नहीं है। सीटीसी कई बार आपका रहेगा 3,60,000, ठीक है। तो आप क्या जोड़ लेंगे, हमको 30,000 रुपया महीना मिलेगा, क्योंकि बारह तीन छत्तीस, तीन लाख साठ हज़ार बन रहा है। बट ऐसा नहीं होता है, सी टी सी 3,60,000 है और सैलरी हो सकता है आपकी कट पिट के 22,000 रुपये आपके हाथ में आ रही हो, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे डिडक्शन सैलरी से किए जाते हैं एक कंपनी में। तो ये जो 3 लाख प्रतिवर्ष बोला जाता है, इसको ग्रॉस इनकम बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं? ग्रॉस सैलरी या ग्रॉस इनकम, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, Simon's company calculated the income tax and paid on behalf of him, this is called, ठीक है। यहाँ कह रहा है कि साइमन की कंपनी ने आयकर की गणना की और उसकी ओर से भुगतान कर दिया, इसे क्या कहा जाएगा? हाउस रेंट अलाउंस कहा जाएगा, इंटरेस्ट यानी ब्याज, सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ है, इसको आप लोग ब्याज पढ़िएगा, इंटरेस्ट यानी ब्याज कहा जाएगा, टीडीएस कहा जाएगा या एनपीएस कहा जाएगा। तो एनपीएस तो आपका क्या है, नई पेंशन स्कीम जो है उसको यहाँ पे क्या बोलते हैं, एनपीएस। तो ये जो टैक्स वहाँ पे पे किया गया उसके बिहाफ में, उसे कहा जाता है TDS. Tax deducted at source इसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है। क्या होता है? Tax deducted at source. Company ने क्या किया, उसका इनकम टैक्स कैलकुलेट किया और उसके बिहाफ में पे कर दिया, मतलब जो सोर्स था वो कंपनी थी जहाँ से उसको सैलरी मिलती थी, तो कंपनी ने अगर पे कर दिया तो उसी को बोलते हैं टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स। वहीं पे आपका टैक्स डिडक्ट कर लिया गया। बाद में आप जब आईटीआर वगैरह फाइल करेंगे तो ज़्यादा होगा तो आपको और पे करना होगा, कम होगा तो आपको और रिम्बर्स मिल जाएगा। नेक्स्ट है question, the amount put aside without being spent is. यहाँ कह रहा है खर्च किए बिना अलग रखी गई राशि क्या कहलाती है, सेविंग, बिल, टैक्स या डिडक्शन। तो अगर आप खर्च नहीं कर रहे उसे एक साइड आप बचा के रखें तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, वही आपका कहलाता है सेविंग यानी कि बचत, ठीक है। क्या कहलाएगा वो? सेविंग यानी कि बचत।
अगला क्वेश्चन है 32 नंबर यहाँ पे, money put aside for a big expenses many years from now is. यहाँ कह रहा है कि अब से कई वर्षों तक किसी बड़े खर्च के लिए अलग रखा गया पैसा क्या कहलाएगा। तो किसी बड़े खर्च के लिए आप कई वर्षों तक अगर सेव कर रहे हैं उसे क्या बोलते हैं, लॉन्ग टर्म। मतलब आपने कोई टारगेट लिया, ठीक है, एंड उसको अचीव करने के लिए आप क्या कर रहे हैं, पैसा बचा रहे हैं, सेव कर रहे हैं, इन्वेस्ट कर रहे हैं, उसे बोलते हैं लॉन्ग टर्म। अगर आप लंबे टाइम तक उस चीज़ के लिए बचा रहे हैं तो, ठीक है, क्या बोलेंगे उसे, लॉन्ग टर्म यानी दीर्घकालिक। अगला क्वेश्चन है which among these is not a good saving habit. इनमें से कौन सी बचत की अच्छी आदत नहीं है। इसमें कह रहा है सेविंग यानी बचत, पैसा बचाने की इसमें से कौन सी अच्छी आदत नहीं है। तो यहाँ अगर आप चार ऑप्शंस में देखेंगे, पहला है शॉपिंग ऑन वेबसाइट, तो वेबसाइट पे शॉपिंग करने से तो आपके पैसे नहीं बचेंगे, तो ये यहाँ सही लग रहा है। बाकी पे भी नज़र डालते हैं। अगला है ट्रैकिंग योर एक्सपेंस, ये तो बहुत अच्छी बात है, आपको अपने खर्चे पर अगर आप नज़र रखेंगे तो फिर आपकी सेविंग हैबिट अपने आप बन जाएगी, क्योंकि तब आपको पता चलेगा आप कहाँ नाजायज़ खर्च कर रहे हैं, कहाँ आप सही खर्च कर रहे हैं। नेक्स्ट है क्लियरिंग गोल्स, अपने जो भी गोल हों उनको क्लियर करना। एंड डी यहाँ पे saving money in bank, bank में पैसा जमा करना। तो ये तीनों तो यहाँ पे ठीक हैं, बट ये एक अच्छी सेविंग हैबिट नहीं है। अगर आप जो शॉपिंग की वेबसाइट है उनको स्क्रॉल करते रहेंगे तो कुछ ना कुछ आप परचेज करते रहेंगे, हो सकता हो ज़रूरी ना भी हो, एंड आपके पैसे वहाँ पे खर्च होते रहेंगे। 34 नंबर क्वेश्चन है, Rajesh wants to save 6000 every year for his old age, how much should he save every month. यहाँ कह रहा है राजेश अपने बुढ़ापे के लिए हर साल 6000 रुपये बचाना चाहता है, उसे हर महीने कितनी बचत करनी चाहिए। ध्यान दीजिए, अगर साल में वो 6000 बचाना चाहता है तो महीने कितने होते हैं साल में, 12, 12 से इसको अगर डिवाइड करेंगे आप तो कितना आएगा, 500 रुपये। मतलब राजेश को हर महीने 500 रुपये अगर बचाएंगे तो साल का कितना हो जाएगा, 6000 रुपये हो जाएगा, जो आपने ओल्ड एज के लिए वो बचा सकते हैं, सेव कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, Abhi wants to teach his 10 year old daughter to save money from the pocket money she receives, which option is the best. Abhi अपनी 10 साल की बेटी को मिलने वाली पॉकेट मनी से पैसे बचाना सिखाना चाहते हैं, इसमें से कौन सा विकल्प सर्वोत्तम होगा। आरडी अकाउंट मतलब उनका एक रिकरिंग डिपॉजिट अकाउंट खुलवा दें, जिसको हम सावधि जमा खाता बोलते हैं, उसमें हर महीने कुछ पैसे डाले जाते रहें, या लोन, या पिगी बैंक यानी गुल्लक दे दिया जाए, या डेप्ट यानी कर्ज दे दिया जाए। राइट आंसर है पिगी बैंक। अगर बच्चों की पॉकेट मनी को आपको सेव करना सिखाना है तो पिगी बैंक यहाँ पे सबसे बेस्ट ऑप्शन होता है, गुल्लक सबसे बेस्ट ऑप्शन होता है। अगला क्वेश्चन है, money borrowed from bank or a person is. Bank या किसी व्यक्ति से उधार लिया गया धन क्या कहलाता है? टैक्स, गिफ्ट यानी उपहार, इंटरेस्ट यानी ब्याज। फिर से इसको ब्याज पढ़िएगा, थोड़ा सा ट्रांसलेशन में दिक्कत हुई, आगे हमने सही भी किया है। एंड लोन यानी ऋण। तो किसी से भी आप अगर पैसा बोरो करते हैं, उधार लेते हैं, तो उसे हम लोग बोलते हैं लोन या ऋण। वो व्यक्ति भी हो सकता है, वो कोई बैंक भी हो सकता है।
अगला क्वेश्चन है, the loan can be repaid in. जो लोन होता है, ऋण होता है, आप जो बैंक से या किसी से लेते हैं उसे चुकाया जा सकता है। तो लोन जब भी आप लेते हैं, जैसे मान लीजिए आपने पाँच लाख का लोन लिया, तो ऐसा नहीं था पाँच लाख आपको एक साथ पे करना होता, उस पर कुछ ब्याज लगते रहता है। आपको क्या करना होता है, कुछ एक सर्टेन ईएमआई आपकी हो जाती है, उतना आपको एक सर्टेन ड्यूरेशन तक, एक कुछ सालों तक, कुछ महीनों तक पे करना होता है। तो यानी हम स्मॉल अमाउंट, छोटी छोटी राशि से क्या करते हैं, लोन को रीपे करते हैं। मिलता आपको पाँच लाख है, बट हो सकता है आप दस दस हज़ार करके पाँच साल तक, छः साल तक इस टाइप का आप भरें उसे, ठीक है, जितना भी टाइम आपको दिया जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the price we pay for borrowing money is. पैसे उधार लेने के लिए हम जो कीमत चुकाते हैं वह क्या होती है? तो पैसे उधार लेने के बदले आप जो कीमत देते हो क्या देते हैं, उस पर ब्याज देते हैं। आप बैंक से पैसे लेने जाते हैं, बैंक आपको क्या बोलता है, इतना रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा, इतना ब्याज लगेगा, तब आपको हम इतना पैसा उधार दे देंगे। तो आप पैसा उधार लेने के लिए क्या चुकाते हैं, ब्याज चुकाते हैं, इंटरेस्ट चुकाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है उनतालीस number question, Rita wants to complete her higher education from a good university, which loan should she apply for. Rita अपनी हायर एजुकेशन किसी अच्छे विश्वविद्यालय से पूरा करना चाहती है, उसे किस ऋण के लिए आवेदन करना चाहिए? होम लोन के लिए, पर्सनल लोन के लिए, एजुकेशन लोन के लिए या ऑटो लोन के लिए? तो पढ़ाई के लिए अगर आपको करना है तो आप किसके लिए अप्लाई करेंगे? एजुकेशन लोन यानी शिक्षा ऋण के लिए आप अप्लाई करेंगे। चालीस नंबर क्वेश्चन यहाँ पे, Priya's mothers had to undergo an expensive surgery, she was able to pay for it through her. यहाँ कह रहा है प्रिया की माँ को महंगी सर्जरी करानी पड़ी, वह अपने किसके माध्यम से इसके लिए भुगतान करने में सक्षम थी? लाइफ इंश्योरेंस, तो लाइफ इंश्योरेंस तो मेडिकल में नहीं काम आता। व्हीकल इंश्योरेंस आपके गाड़ी का बीमा होता है, होम इंश्योरेंस घर का बीमा होता है, मेडिकल इंश्योरेंस से आप अपना सर्जरी का या अपने इलाज का पैसा पे कर सकते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, option number D, medical insurance. Next है question, knowledge and awareness of laws is called. कानून, जो भी आपके यहाँ कानून हो उनका ज्ञान और जागरूकता अगर आपको है तो उसे क्या कहा जाएगा? आरटीआई। आरटीआई तो होता है राइट टू इन्फॉर्मेशन जो एक्ट है, ठीक है। लीगल लिटरेसी कानूनी साक्षरता, अवेयरनेस यानी जागरूकता, कॉन्स्टिट्यूशन यानी संविधान। तो कानून की जानकारी रखना मतलब होती है आपकी लीगल लिटरेसी। आपको अगर पता है कि किस चीज़ के लिए क्या कानून है, किस चीज़ के लिए क्या धाराएं हैं, तो फिर इसको हम कहते हैं क्या, legal literacy. Question number forty two है, आरटीआई मीन्स। आरटीआई का मतलब क्या है? तो आरटीआई का मतलब होता है राइट टू इन्फॉर्मेशन। ये एक सूचना का अधिकार, ठीक है, अधिनियम निकाला गया था, उसी को शॉर्ट में आरटीआई कहा जाता है, ठीक है। इससे आप क्या होता है, सूचना का अधिकार सभी को है, हर किसी को हर एक सूचना जानने का देश में अधिकार है। तो इसके तहत आप एप्लीकेशन डाल के ऑनलाइन करके किसी भी डिपार्टमेंट से कोई भी सूचना आप मांग सकते हैं और वो बाध्य होंगे उस सूचना को देने के लिए, उसका एक टाइम पीरियड भी होता है।
नेक्स्ट है 43 number question, online portal setup by the government to make any government related complaint is. सरकार से संबंधित किसी भी शिकायत के लिए सरकार द्वारा स्थापित ऑनलाइन पोर्टल है। Public grievance portal, place grievance portal, public informing portal या public information portal. Right answer आपका option number A, public grievance portal. अगले क्वेश्चन पे चलेंगे 44 नंबर पे। Sudha just delivered a baby, for how can she take a maternity leave entitled to her as an employee. Sudha ने अभी अभी एक बच्चे को जन्म दिया है, वह एक कर्मचारी के रूप में अपने हक का मातृत्व अवकाश कैसे ले सकती, मतलब कितने दिन का। ध्यान दीजिए, किसी भी कंपनी में आप काम कर रहे हो, चाहे गवर्नमेंट जॉब हो चाहे प्राइवेट जॉब हो, उसमें माँ बनने पे एक अलग से आपको लीव मिलती है, इसका आपको पता होना चाहिए, जिससे कि आप उसे कभी भी ले सकती हैं, ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, आफ्टर प्रेगनेंसी या दोनों मिक्स करके जैसा आप चाहें उसे ले सकते हैं। ठीक है, तो कितने दिन की होती है, 2 मंथ की होती है, 5 मंथ की होती है, ट्वेंटी सिक्स मंथ की होती है या 1 साल की होती है। तो ये होती है आपकी ट्वेंटी सिक्स मंथ, यानी अप्रॉक्स 6 महीने की आपकी ये मिलेगी आपको यहाँ पे। ठीक है, अगला क्वेश्चन 45 नंबर यहाँ पे, Paul just got hired and received his employment letter, he suppose to read it carefully and sign as it is a. Paul को अभी अभी नौकरी मिली है और उसे अपना रोजगार पत्र प्राप्त हुआ है, उसे इसे ध्यान से पढ़ना होगा और हस्ताक्षर करना होगा क्योंकि यह एक क्या है, सर्टिफिकेट यानी प्रमाण पत्र है, लीगल बाइंडिंग डॉक्यूमेंट है, कानूनी एक बाध्यकारी दस्तावेज है, मार्क्स कार्ड है या पोस्टर है। तो ध्यान दीजिए, जो भी एम्प्लॉयमेंट लेटर आपको मिलता है वो एक लीगल बाइंडिंग डॉक्यूमेंट होता है। ठीक है, उसमें कई सारी क्लॉज लिखी होती हैं जो आप एक्सेप्ट करते हैं ज्वाइन करते टाइम, उन सबका उल्लंघन करने पे आपके ऊपर कार्रवाई भी की जा सकती है, लीगल एक्शन भी लिए जा सकते हैं। तो इसलिए आपको क्या होता है, उसे ध्यान से पढ़ना चाहिए, कहीं ऐसा नहीं उसमें कुछ ऐसा लिखा हो जो आपको एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए, फिर भी आप नीचे साइन कर देते हो तो मान लिया जाता है कि आपने उसे एक्सेप्ट कर लिया। जैसे कई कंपनीज आप ज्वाइन करेंगे तो बोलेंगे हम 3 लाख का बॉन्ड भरवाएंगे, अगर आप 4 साल से पहले कंपनी छोड़ते हो तो आपको ये पे करना होगा। इस टाइप की चीज़ें कई बार होती हैं कुछ कंपनीज में, अपनी सिक्योरिटी के लिए वो करवाते हैं ये चीज़। ठीक, तो ये 45 क्वेश्चन थे। यहाँ पे आपका ये मॉड्यूल ख़त्म होता है एंड अगला मॉड्यूल जो होगा उसको हम लोग अगले पार्ट में करेंगे, तो ज़रूर देखिएगा। बोनस क्वेश्चन का आंसर आप सबको करना है। क्वेश्चन है, discrimination can make a person feel, भेदभाव एक व्यक्ति को क्या महसूस करा सकता है? वीक यानी कमज़ोर, डिस्टर्ब्ड यानी परेशान, डिवाइडेड यानी विभाजित या ऑल ऑफ द अबव यानी उपरोक्त सभी। तो जो भी राइट आंसर हो कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो कैसी लगी वो भी आपको लाइक करके बताना है एंड शेयर करके बताना है, साथ में कमेंट में लिखना है। और चैनल पर नया अभी भी सब्सक्राइब बटन नहीं हिट किया तो प्लीज़ हिट कीजिएगा एंड साथ में आपको बहुत सारी प्लेलिस्ट मिल जाएंगी चैनल पे, उस पर जाके जो भी आपका ट्रेड है उसकी अच्छी स्टडी आप लोग स्टार्ट कर दीजिए। एग्जाम में अब टाइम नहीं बचा है। थैंक यू वेरी मच, ख्याल रखिएगा अपना। मिलते हैं अगले अपडेट के साथ अगले वीडियो में।